जब भी हम भारत के बारे में बात करते हैं तो एक बात हमेशा हमारे जहन में आती है, भारत विविधताओं का देश है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा छः के सामाजिक विज्ञान में राजनीति विज्ञान के अध्याय एक की। राजनीति विज्ञान का अध्याय एक, जिसका शीर्षक है विविधता की समझ। दोस्तों, इस अध्याय पर हमने एक सरल भाषा में विस्तृत वीडियो बनाकर हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर अपलोड कर दिया है। अगर आपने अब तक वह वीडियो नहीं देखा है तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल पर जाएं और उस वीडियो को ज़रूर देखें। आज के इस वीडियो पर हम इस अध्याय के प्रश्न और उत्तर पर चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज के इस वीडियो को और हमेशा की तरह सबसे पहले बात करते हैं प्रश्न क्रमांक एक की। क्या है प्रश्न क्रमांक एक? प्रश्न क्रमांक एक है, अपने इलाके में मनाए जाने वाले विभिन्न त्योहारों की बनाइए एक सूची। इनमें से कौन से त्योहार सभी समुदायों के द्वारा मनाए जाते हैं, कौन से नहीं, ये बताना है। ठीक है, तो हमने क्या किया, इस उत्तर को सटीक ढंग से लिखा। किस प्रकार से, ये आप देखिए। हमने सबसे पहले लिखा कि होली, इन्हें हिंदू समुदाय के लोग मनाते हैं ना, हिंदू मनाते हैं। दिवाली हिंदू मनाते हैं। लोहड़ी हिंदू मनाते हैं। दशहरा हिंदू मनाते हैं। क्रिसमस ईसाई मनाते हैं। रक्षाबंधन हिंदू मनाते हैं। ईद उल मिलाद इसे भी मुसलमान मनाते हैं। ईस्टर इसे ईसाई मनाते हैं। ठीक है, मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको ये बात समझ में आई होगी। इस उत्तर को हमने बड़े ही सरल तरीके से यहाँ पर लिख दिया है, है ना। आप भी अपना उत्तर इस तरह से दे सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं आपके विचार में भारत की समृद्ध एवं विविध विरासत आपके जीवन को कैसे बेहतर बनाती है। देखिए दोस्तों, इसके उत्तर पर थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। हम जानते हैं कि भारत जो है वो विविधताओं का देश है। हम विभिन्न भाषाएं बोलते हैं, विभिन्न प्रकार का खाना खाते हैं, अलग-अलग त्यौहार मनाते हैं और भिन्न-भिन्न धर्मों का पालन करते हैं। लेकिन गहराई से सोचें तो वास्तव में हम एक ही तरह की चीज़ें करते हैं, केवल हमारे करने के तरीके जो हैं वो कैसे हैं, भिन्न हैं, यानी कि अलग हैं। अब प्रश्न हमारे सामने ये है कि हम इस विविधता को समझे कैसे, है ना। दोस्तों दोस्तों समझिएगा, करीब अगर बात करें दो सवा दो सौ वर्ष पहले की, जब रेल, हवाई जहाज, बस और कार हमारे जीवन का हिस्सा नहीं थे।
तब भी लोग संसार के एक भाग से दूसरे भाग की यात्रा किया करते थे। वे पानी के जहाज़ में घोड़े या ऊंट पर बैठकर जाते थे या फिर पैदल पैदल चलकर जाते थे। अक्सर ये यात्राएं जो थी ये खेती और बसने के लिए नई ज़मीन की तलाश में या फिर व्यापार के लिए की जाती थी। अब चूंकि यात्रा में बहुत समय लगता था इसलिए लोग नई जगह पर अक्सर काफ़ी लंबे समय तक ठहर जाते थे और इसके अलावा सूखे और अकाल के कारण भी कई बार लोग अपना घर बार छोड़ देते थे। उन्हें जब पेट भर खाना तक नहीं मिलता था तो वे नई जगह जाकर के बस जाया करते थे। कुछ लोग काम की तलाश में और कुछ युद्ध के कारण घर छोड़ देते थे। लोग जब नई जगह में बसना शुरू करते थे तो उनके रहन सहन में थोड़ा सा बदलाव आ जाता था। कुछ चीज़ें वे नई जगह की अपना लेते थे और कुछ चीज़ों में वे पुराने ढर्रे पर ही चलते रहते थे, है ना। अब इस तरह उनकी भाषा, भोजन, संगीत, धर्म आदि में नए और पुराने का मिश्रण होता रहता था। उनकी संस्कृति और नई जगह की संस्कृति में आदान प्रदान होता और धीरे धीरे एक मिश्रित यानी मिली जुली संस्कृति उभर कर सामने आ जाती। दोस्तों, अगर अलग अलग क्षेत्रों का हम इतिहास देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि किस तरह विभिन्न सांस्कृतिक प्रभावों ने वहाँ के जीवन और संस्कृति को आकार देने में योगदान दिया है। इस तरह से कई क्षेत्र अपने विशिष्ट इतिहास के कारण विविधता संपन्न हो जाते थे। ठीक इसी प्रकार लोग अलग अलग तरह की भौगोलिक स्थितियों से किस प्रकार सामंजस्य बैठाते हैं, उससे भी दोस्तों विविधता उत्पन्न होती है। उदाहरण के लिए अगर बात करें तो समुद्र के पास रहने में और पहाड़ी इलाकों में रहने में बड़ा फ़र्क है। न केवल वहाँ के लोगों के कपड़ों और खान पान की आदतों में फ़र्क होगा, बल्कि जिस तरह का काम वो करेंगे वो भी अलग होंगे। शहरों में अक्सर लोग ये भूल जाते हैं कि उनका जीवन उनके भौतिक वातावरण से किस तरह गहराई से जुड़ा हुआ है। ऐसा इसलिए कि शहरों में लोग बिरले ही अपनी सब्जी अनाज उगाते हैं। वे इन चीज़ों के लिए बाज़ार पर ही निर्भर करते हैं, है ना। दोस्तों, एक उदाहरण जो किताब में दिया हुआ था कि भारत के दो भाग लद्दाख और केरल, इसका उदाहरण दिया था और उससे ये बताया था कि किस तरह से जो है किसी क्षेत्र की विविधता पर उसके ऐतिहासिक और भौगोलिक कारकों का असर पड़ता है। मुझे उम्मीद है कि वो आपने ज़रूर पढ़ा होगा, है ना। ठीक है, तो जो ये प्रश्न है कि हमारे विचार में भारत की समृद्ध और विविध विरासत जीवन को किस तरह से बेहतर बनाती है, तो अब मैं आपको बता दूं कि इसका उत्तर सटीक ढंग से किस तरह से दिया जा सकता है। हमारे देश भारत की विरासत बहुत समृद्ध है, है ना। यहाँ लोग विभिन्न त्योहार मनाते हैं, मानते हैं और भिन्न भिन्न भाषाएं बोलते हैं। हमारे गीत संगीत का आनंद सभी लोग उठाते हैं। लोग विभिन्न प्रदेशों का भोजन बड़े चाव से, शौक से खाते हैं, है ना। तो ये उत्तर सटीक है, इसको इस तरह से लिखा जा सकता है। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं प्रश्न क्रमांक तीन की। क्या है प्रश्न क्रमांक तीन?
आपके अनुसार अनेकता में एकता का विचार भारत के लिए कैसे उपयुक्त है? भारत की खोज किताब से लिए गए इस वाक्यांश में नेहरू भारत की एकता के बारे में क्या कहना चाह रहे हैं? दोस्तों, आपने इस अध्याय का वह हिस्सा ज़रूर पढ़ा होगा जिसमें हमें एकता में अनेकता की बात की गई है, है ना। हमें बताया गया है कि कैसे हम एकता में अनेकता, अनेकता में एकता यहाँ पर देखते हैं, है ना। तो उसमें हमें मुख्य रूप से अगर बात करें तो क्या बताया गया था, उसमें हमें यही बताया गया था कि भारत की विविधता या अनेकता को उसकी ताकत का स्रोत माना गया है, है ना। जब अंग्रेज़ों का भारत पर राज था तो विभिन्न धर्म, भाषा और क्षेत्र की महिलाओं और पुरुषों ने अंग्रेज़ों के, अगर हम बात करें तो खिलाफ मिलकर के क्या करी थी, लड़ाई लड़ी थी, युद्ध किया था। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अलग-अलग परिवेशों के लोग शामिल हुए थे, है ना, और उन्होंने एकजुट होकर आंदोलन किया, इकट्ठे जेल गए और अंग्रेज़ों का अलग-अलग तरीकों से विरोध किया। अंग्रेज़ों ने सोचा था कि वे भारत के लोगों में फूट डाल सकते हैं क्योंकि उनमें काफ़ी सारी विविधताएं हैं और इस तरह उनका राज चलता रहेगा, मगर लोगों ने दिखला दिया कि वे एक दूसरे से चाहे कितने ही भिन्न हो, अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ी जाने वाली लड़ाई में वे सब कैसे थे, एक ही थे, है ना। फिर आपको याद होगा कि एक गीत का जिक्र यहाँ पर आता है, है ना। गीत जो है हमको बताया गया था भारतीय जननाट्य संघ इप्टा जिसे कहा गया, वहाँ से लिया गया था। दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना, खुशियों में अपनी हम पर आंसू बहा के जाना, है ना। याद होगा, मुझे उम्मीद है आपको, है ना। तो चलिए देखते हैं अब इस प्रश्न का उत्तर किस तरह से दिया जा सकता है सटीक तौर पर। दोस्तों, भारत एक विशाल देश है जहां उत्तर में गगनचुंबी पर्वत है तो बाकी तीनों ओर सागर और महासागर। ये भौगोलिक स्थितियां ही हैं जो भारतीय जनमानस की जीवन शैली को निर्धारित करती है। दोस्तों, यहाँ भाषा के रूप में, भोजन के रूप में, पोशाक के रूप में, रहन सहन के लिए, निर्मित घरों के लिए तथा उनके व्यवसाय के रूप में यह सारी बातें क्या दर्शाती हैं? विविधता को दर्शाती है, डाइवर्सिटी को बताती है। इन भौगोलिक विभिन्नताओं के बावजूद वे एक समान ऐतिहासिक विकास से प्रभावित होते हैं। भारत के विभिन्न भागों के लोग आज़ादी की लड़ाई में अंग्रेजी शासन के विरुद्ध एक साथ उठकर खड़े हो गए थे। जवाहरलाल नेहरू ने अपनी किताब भारत की खोज में लिखा कि भारतीय एकता कोई बाहर से थोपी हुई चीज़ नहीं है, बल्कि यह बहुत ही गहरी है, जिसके अंदर अलग-अलग तरह के विश्वास और प्रार्थनाओं को स्वीकार करने की भावना है। इसमें विविधता को पहचाना और प्रोत्साहित किया जाता है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया कि किस तरह से हम इस प्रश्न का उत्तर सटीक तौर पर लिख सकते हैं, है ना। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं प्रश्न क्रमांक चार की। प्रश्न क्रमांक चार में क्या दिया हुआ है? प्रश्न क्रमांक चार में हमें बताया गया है, हमसे पूछा गया है जलियांवाला बाग हत्याकांड के ऊपर की, है ना। जलियांवाला बाग हत्याकांड आपने इसके बारे में इस अध्याय में ज़रूर पढ़ा होगा, है ना। ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। प्रश्न ये है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के ऊपर लिखे गए गाने की उस पंक्ति को चुनिए जो आपके अनुसार भारत की एकता को निश्चित रूप से झलकाती है। तो वो पंक्ति मैं यहाँ पर बता देता हूँ। हिंदुओं मुस्लिम की होती है आज होली, बहते हैं एक रंग में दामन भिगो के जाता है। ये पंक्ति आप यहाँ पर लिख सकते हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अब अगला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक पाँच। क्या है प्रश्न क्रमांक पाँच? प्रश्न क्रमांक पाँच में हमें दिया हुआ है कि लद्दाख और केरल की तरह भारत का कोई एक क्षेत्र चुनिए और अध्ययन कीजिए कि कैसे उस क्षेत्र की विविधता को ऐतिहासिक और भौगोलिक कारकों ने प्रभावित किया। क्या ये ऐतिहासिक और भौगोलिक कारक आपस में जुड़े हुए हैं और अगर हैं तो कैसे? दोस्तों, हमने लद्दाख के विषय में पढ़ा था। आप जानते हैं कि लद्दाख जो है वो जम्मू और कश्मीर के पूर्वी हिस्से में पहाड़ियों में बसा एक रेगिस्तान इलाका है। लद्दाख पर बहुत ही कम खेती संभव है। कारण है कि इस क्षेत्र में बारिश जो है वो बिल्कुल नहीं होती और ये जो इलाका है ये हर वर्ष काफ़ी लंबे समय तक बर्फ़ से ढका हुआ रहता है, है ना। और लद्दाख में बहुत ही कम पेड़ उग पाते हैं। पीने के पानी के लिए लोग गर्मी के महीनों में पिघलने वाली बर्फ़ पर निर्भर करते हैं। यहाँ के लोग एक ख़ास किस्म की भेड़ पालते हैं जिससे पश्मीना ऊन मिलता है। यह ऊन बहुत कीमती होता है दोस्तों, इसलिए पश्मीना शाल बड़ी महंगी होती है। लद्दाख के लोग बड़ी सावधानी से ऊन को इकट्ठा करके कश्मीर के व्यापारियों को बेच दिया करते हैं। मुख्य रूप से कश्मीर में ही पश्मीना शालें जो हैं वो बुनी जाती हैं। लद्दाख के लोग दूध से बने पदार्थ जैसे मक्खन, चीज़, है ना, जिसे खास तरह का छेना कहा जाता है, मांस, ये सब खाते हैं। हर एक परिवार के पास कुछ गाय, बकरी और याक होती है। रेगिस्तान होने का यह मतलब नहीं कि व्यापारी यहाँ आने के लिए आकर्षित यानी अट्रैक्ट नहीं हुए। लद्दाख तो व्यापार के लिए एक अच्छा रास्ता माना गया। क्यों? क्योंकि यहाँ कई घाटियाँ हैं जिनसे गुजरकर मध्य एशिया के काफिले उस इलाके में पहुँचते थे जिसे आज तिब्बत कहते हैं। ये काफिले अपने साथ मसाले, कच्चा रेशम, दरिया आदि लेकर चलते थे। लद्दाख के रास्ते ही बौद्ध धर्म कहाँ पहुँचा? तिब्बत पहुँचा। लद्दाख को छोटा तिब्बत भी कहते हैं। करीब 400 साल पहले यहाँ पर लोगों का इस्लाम धर्म से परिचय हुआ और अब यहाँ अच्छी खासी संख्या में मुसलमान रहते हैं। लद्दाख में गानों और कविताओं का बहुत ही समृद्ध मौखिक संग्रह है। तिब्बत का ग्रंथ कैंसर तिब्बत ग्रंथ केसर सागा लद्दाख में काफ़ी प्रचलित है। उसके स्थानीय रूप को मुसलमान और बौद्ध दोनों ही लोग गाते हैं और उस पर नाटक खेलते हैं, है ना। वहीं पे अगर हम केरल की बात करें दोस्तों, तो केरल जो है वो भारत के दक्षिण पश्चिमी कोने में बसा हुआ राज्य है। यह एक तरफ समुद्र से घिरा हुआ है और दूसरी तरफ पहाड़ियों से। इन पहाड़ियों पर अलग अलग प्रकार के मसाले जैसे काली मिर्च, लौंग, इलायची आदि उगाए जाते हैं और इन मसालों के कारण ये जो क्षेत्र है केरल का, ये व्यापारियों के लिए बहुत ही आकर्षक बना रहा। सबसे पहले अरबी और यहूदी व्यापारी केरल आए। ऐसा माना जाता है कि ईसा मसीह के धर्मदूत संत थॉमस लगभग 2000 वर्ष पहले यहाँ आए। भारत में ईसाई धर्म लाने का श्रेय जो है वो इन्हीं को जाता है। अरब से कई व्यापारी यहाँ पर आकर के बस गए। इब्न बतूता ने जो करीब 700 साल पहले यहाँ आए, अपने यात्रा वृत्तांत में मुसलमानों के जीवन का विवरण देते हुए लिखा है कि मुसलमान समुदाय की यहाँ बड़ी इज्जत थी। दोस्तों, वास्को डी गामा है ना, वास्को डी गामा पानी के जहाज़ से यहाँ पहुँचे केरल। तो पुर्तगालियों ने यूरोप से भारत तक का समुद्री रास्ता जाना। इन सभी ऐतिहासिक प्रभावों के कारण केरल के लोग विभिन्न धर्मों का पालन करते हैं, जिनमें यहूदी, इस्लाम, ईसाई, हिंदू और बौद्ध धर्म शामिल है। चीन के व्यापारी भी केरल आए। यहाँ पर मछली पकड़ने के लिए जो जाल इस्तेमाल किए जाते हैं, वे जो चीनी जाल हैं उनसे हूबहू मेल खाते हैं और उन्हें चीनावला कहते हैं। तलने के लिए लोग जो बर्तन इस्तेमाल करते हैं उसे चीनी चट्टी, चीना चट्टी कहते हैं। इसमें चीन शब्द इस बात की ओर इशारा करता है ना कि उसकी उत्पत्ति कहाँ हुई होगी। केरल की उपजाऊ ज़मीन पर जलवायु चावल की खेती के लिए बहुत उपयुक्त है और वहाँ के अधिकतर लोग मछली, सब्जी और चावल ही खाते हैं। ठीक है दोस्तों, अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए जो है बात करते हैं इसके उत्तर पर किस तरह से दे सकते हैं प्रश्न क्रमांक पाँच का उत्तर। दो क्षेत्र ले लिए, एक राजस्थान और एक तमिलनाडु। सबसे पहले बात करें राजस्थान की। यह एक रागिस रेगिस्तानी क्षेत्र है जो भारत का सीमावर्ती प्रदेश है। यहाँ पर कृषि कार्य बहुत दुष्कर है और ज्वार तथा बाजरा जैसे मोटे अनाज का उत्पादन होता है। वहीं अगर बात करें तमिलनाडु की, तो ये भारत का एक समुद्र तटीय प्रदेश है। यहाँ वर्ष भर समान जलवायु रहती है और सर्दी के मौसम में वर्षा होती है। यहाँ की भूमि उपजाऊ है, लोग चावल और सब्जियाँ यहाँ पर उगाते हैं, है ना। दोस्तों, ये मत भूलिए कि यह अध्याय जो है विविधता के ऊपर था, है ना। भारत की विविधता या अनेकता को क्या कहा जाता है, उसकी शक्ति का स्रोत माना गया है। जब अंग्रेज़ों का भारत पर राज था तो अलग धर्म, भाषा और क्षेत्र की महिलाओं, पुरुषों ने एक साथ मिल करके अपने स्वतंत्रता के लिए लड़ाई लड़ी थी अंग्रेज़ों के खिलाफ, है ना।
और एक जिक्र जो है यहाँ पर किया गया था कि जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था तो एक गीत यहाँ पर गुनगुनाया गया था जिसके विषय में हमने जिक्र किया था। दोस्तों, वो गीत अमृतसर में हुए जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद गाया जाता था। हुआ क्या था, उस हत्याकांड में एक ब्रिटिश जनरल ने उन शांतिप्रिय निहत्थे लोगों पर खुलेआम गोलियां चलवा दी थी जो बाग में इकट्ठे होकर के सभा कर रहे थे। महिला, पुरुष, हिंदू, मुसलमान और सिख कितने सारे लोग थे जो अंग्रेज़ों की पक्षतापूर्ण नीति का विरोध करने के लिए जमा हुए थे। उसमें से बहुत लोगों की जानें गई और उससे भी ज़्यादा घायल हुए। ये गीत उन शहीदों की याद में गाया गया था। दोस्तों, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान उभरे गीत और चिन्ह विविधता के प्रति हमारा विश्वास बनाए रखते हैं। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान ही भारत के झंडे की परिकल्पना भी की गई थी। इस झंडे को सारे भारत में लोगों ने अंग्रेज़ों के खिलाफ इस्तेमाल किया था। वहीं पर यह जिक्र भी हमने देखा था कि जवाहरलाल नेहरू ने अपनी किताब भारत की खोज में लिखा कि भारतीय एकता कोई बाहर से थोपी हुई चीज़ नहीं है, बल्कि यह बहुत ही गहरी है, जिसके अंदर अलग-अलग तरह के विश्वास और प्रथाओं को स्वीकार करने की भावना है। इसमें विविधता को पहचाना और प्रोत्साहित किया जाता है। यह नेहरू ही थे दोस्तों जिन्होंने भारत की विविधता का वर्णन करते हुए अनेकता में एकता का विचार जो है वो हमें दिया है ना। दोस्तों, जिस गीत का जिक्र आया है वो मैं आपको बता दूं। वो गीत कुछ ऐसा है कि दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना, खुशियों में अपनी हम पर आंसू बहा के जाना। सैयाद ने हमारे चुन चुन के फूल तोड़े, वीरान इस चमन में कोई गुल खिला के जाना। दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना। गोली खा के सोए जलिया बाग में हम, सूनी पड़ी कब्र पर दिया जला के जाना। दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना। हिंदुओं मुस्लिमों की होती है आज होली, बहते हैं एक रंग में दामन भिगो के जाना। दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना। कुछ जेल में पड़े हैं, कुछ कब्र में गड़े हैं, दो बूंद आंसू उन पर प्यारे बहा के जाना। दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना, खुशियों में अपनी हम पर आंसू बहा के जाना। भारतीय जननाट्य संघ इप्टा। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि इस अध्याय पर बना हुआ वीडियो आपने ज़रूर देख लिया होगा। नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर उसे ज़रूर देखें, ऐसी मेरी आपसे गुजारिश है। ये वीडियो जो हमने इस अध्याय के प्रश्न और उत्तर पर बनाया है, मुझे उम्मीद है कि आपको ज़रूर समझ में आया होगा। उत्तर किस तरह से सटीक ढंग से लिखे जा सकते हैं, ऐसा बताने का प्रयास हमने इस वीडियो में पीडीएफ के माध्यम से किया है। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और अगर ऐसा है तो मेरी आपसे अपेक्षा है कि आप ज़रूर इस वीडियो की लिंक को शेयर करेंगे, साझा करेंगे अपने दोस्तों, मित्रों, साथियों, सहपाठियों और परिजनों के साथ में, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को, समझ पाएँ इस जानकारी को। आप लोगों से जल्द ही मुलाकात होगी अगली जानकारी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।